विपक्ष के हंगामे के चलते संसद के पिछले सत्र के लगभग बर्बाद हो जाने की वजह से न केवल आर्थिक सुधारों से जुड़े बिल, बल्कि तमाम और अहम बिल भी अटक गए थे। अब गुरुवार से शुरू हो रहा संसद का शीतकालीन सत्र कामकाज के लिहाज से बेहद अहम माना जा रहा है। कुछ आर्थिक विधेयकों सहित कुल 38 विधेयकों को संसद की मंजूरी का इंतज़ार है और इनमें अध्यादेशों का स्थान लेने वाले तीन विधेयक भी शामिल हैं।
लगभग जो है वो तीस से ज्यादा बिल है। हर बिल पर सबकी सहमति जरूरी होती है और हमारी पूरी कोशिश हुई है, हर पार्टी के नेताओं से, हर पार्टी के प्रमुख लोगों से बातचीत हुई है और जिससे भी और जरूरत होगी आगे भी बात करेंगे। हम हमारा उसमें कोई रिजिड अप्रोच और रिजिड एटीट्यूड कभी रहा ही नहीं और ना कभी रहेगा।
मानसून सत्र में विपक्ष के हंगामे के चलते जीएसटी के अलावा और भी कई महत्वपूर्ण बिल पास नहीं हो पाए थे। अब सरकार जीएसटी विधेयक, भूमि अधिग्रहण विधेयक, रियल स्टेट नियमन विधेयक जैसे मुख्य विधेयकों को आगे बढ़ाने के पक्ष में है। सरकार का कहना है कि वो विपक्ष के साथ बैठकर हर मसले पर बातचीत के लिए तैयार है। संसद में लंबित अहम बिलों की बात करें तो 122वां संविधान संशोधन, वस्तु और सेवा कर, जीएसटी विधेयक, लोकपाल और लोकायुक्त संशोधन विधेयक, उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2015, बेनामी लेन देन निषेध संशोधन विधेयक, रियल स्टेट नियमन और विकास विधेयक, भ्रष्टाचार रोकथाम संशोधन विधेयक, विसल ब्लोअर संरक्षण संशोधन विधेयक और भूमि अधिग्रहण में उचित मुआवजा और पारदर्शिता का अधिकार, पुनर्वास और पुनर्स्थापना संशोधन 2015, बाल अधिकार संरक्षण विधेयक, अनुसूचित जाति जनजाति संशोधन बिल, बिजली विधेयक, एंटी हाईजैकिंग जैसे अहम विधेयक शामिल हैं। संसद के पिछले सत्र में विपक्ष ने कई मसलों पर सरकार को घेरा था और सदन नहीं चलने दिया था। इस बार भी ऐसी ही आशंका जताई जा रही है। हालाँकि सरकार का कहना है कि सत्र चर्चा के लिए है और तमाम बिलों पर विपक्ष के लिए बातचीत को तैयार है। कुल मिलाकर संसद का ये आगामी सत्र न केवल सामान्य कामकाज बल्कि आर्थिक सुधारों के लिहाज से काफी अहम है। इसलिए उम्मीद की जानी चाहिए कि विपक्ष सरकार को सहयोग करेगा और देश की तरक्की से जुड़े तमाम विधायी कामकाज अपने अंजाम तक पहुँच पाएँगे। News night desk, DD News.